हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Technical animal lovers में। दोस्तों, आज मैं tinfoil barb fish को कवर करूंगा और इससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास है वो आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, इस फिश के साथ मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा ये भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं ओरिजिन की। तो साउथ एशिया की मछली मानी गई है और 70 टू 80 परसेंट साउथ एशिया कंट्री में ये पाई जाती है और वहाँ के जो फ्रेश वाटर के नदी हैं, तालाब हैं और जो लेक्स वगैरह हैं उनमें पाई जाती है। बात करें इंडिया के तो इंडिया में 90 टू 80 परसेंट एरिया में ये मछली पाई जाती है। ये छोटे तालाबों में आपको दिख जाएगी, नदियों में दिख जाएगी और ये बहुत ही कॉमन फिश मानी गई है इंडिया में। दोस्तों, अब बात करते हैं टैंक साइज़ की। तो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी मछलियाँ रख रहे हैं। अगर आप दो मछलियाँ या तीन मछलियाँ रख रहे हैं तो आप दो से ढाई फीट के aquarium में काम आसानी से चला सकते हैं। अगर आप आठ से दस रख रहे हैं तो आपको चार फीट का aquarium रखना होगा और अगर आप पंद्रह से ऊपर रख रहे हैं तो आप छः फीट का aquarium ज़रूर रखें। दोस्तों, आपको मैं हमेशा हाईली रिकमेंड करूंगा कि अगर आप aquarium हॉबिस्ट हैं या आपकी मछलियों का हॉबी आप रखते हैं तो इन फिशेस को आप हमेशा ग्रुप में रखें, क्योंकि ग्रुप में काफ़ी देखने में सुंदर लगती हैं और इनके बॉडी का जो कलर होता है वो काफ़ी उभर कर सामने आता है। वो अगर आपके सामने से मछलियाँ गुजरेंगी तो आपको ऐसा फील होता है कोई चमकदार चीज़ आपके सामने से गुजर रही है। अब बात कर लेता हूँ कि इनके बॉडी का पैटर्न कैसा होता है। तो जो इनकी स्किन होती है, स्कल्स वगैरह होते हैं, ये काफ़ी एकदम चमकदार होते हैं। और अगर आप लाइट बंद भी कर देते हैं तो भी अगर थोड़ा बहुत प्रकाश इनके बॉडी के ऊपर पड़ता है तो वो चमकता है। और जो इनके फिन्स वगैरह होते हैं वो हल्के रेडिश टाइप में होते हैं और इनकी वैरायटी के ऊपर डिपेंड करता है। इनमें और सी वैरायटी आती हैं, जैसे टाइगर बार्ब्स हो गई और भी जो इनकी अदर वैरायटी होती हैं, उनके जो फिन होते हैं वो अलग-अलग कलर के, अलग-अलग पैटर्न के होते हैं। वो डिपेंड करता है कि कौन सी मछली है। तो अब बात कर लेते हैं इन फिशेस के टैंक में हाइट प्लेस होना ज़रूरी है या नहीं है। तो दोस्तों, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किन मछलियों के साथ इनको रख रहे हैं। अगर आप सिकलेट फैमिली के साथ इनको रख रहे हैं तो आप हाइट प्लेस ज़रूर रखें, क्योंकि सिकलेट फैमिली थोड़ी एग्रेसिव होती है और आपस में फ़ाइट करती रहती है। और अगर आप इन्हीं की कम्युनिटी के मछलियों के साथ आप रखते हैं कि टिनफॉइल बार की बहुत सारी क्वांटिटी में आप aquarium में रख रहे हैं, तो आप हाइट प्लेस बिल्कुल नहीं रखें, क्योंकि आपस में इतना ज़्यादा फाइट नहीं करती हैं, ये काफ़ी एक्टिव होती हैं। इसलिए जितना aquarium आपका खाली रहेगा उतना ही आपके लिए ठीक भी रहेगा। हाँ, अगर आप सुंदरता के लिए आप aquarium को डेकोरेट करते हैं तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप ड्रिफ्ट वुड या कैल्शियम स्टोन वगैरह जो होते हैं उनका आप यूज़ करें, वो इनकी सेहत के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इन मछलियों के tank mates के बारे में। तो दोस्तों, आप इनको सिसिल फैमिली के साथ ईजिली रख सकते हैं। हाँ, बशर्ते आप ये ध्यान रखें कि जब भी आप ऐड करें सिसिल फैमिली को और इनको एक साथ ऐड करें, जिससे आपस में एडजस्ट हो जाए। हाँ, जब ये बड़ी हो जाए तो आप इनको अलग-अलग कर सकते हैं।
कुछ लोगों ने पूछा कि गोल्ड फिशेस को इनको साथ रख सकते हैं या नहीं रख सकते, तो दोस्तों मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप बिल्कुल ना रखें, क्योंकि इस केस में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं। फिफ्टी परसेंट चांस में ये मछलियाँ गोल्ड को मार देती हैं और फिफ्टी परसेंट चांस में बचा देती हैं। तो दोस्तों अगर ऐसा कुछ है तो अगर आप गोल्ड फिश रख रहे हैं तो आप गोल्ड की ही बहुत सारी वेराइटी हैं, शार्क फिश है, उनको आप रखें, इनको आप टोटली अवॉइड करें। हाँ दोस्तों, ये अभी इनकी साइज़ काफ़ी बड़ी हो जाती है तो आप सिसिल्ड फैमिलीज़ के टैंक से भी इनको अलग कर दीजिए, क्योंकि जैसे इनका साइज़ बढ़ता जाता है इनका एग्रेशन लेवल भी बढ़ता जाता है। इसलिए आप जब ये बड़ी हों तो इनको आप छः फीट या पाँच फीट ऐसे aquarium में शिफ्ट कर दें और इनकी साइज़ के ही मछलियों को इनके साथ रखें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं टेम्परेचर के बारे में। तो आप 25 से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इनके aquarium का मेंटेन रखें। इस टेम्परेचर में काफ़ी एक्टिव भी रहती हैं और इनके जो बॉडी का कलर होता है, जो शाइन होता है, वो काफ़ी उभर कर सामने आता है। तो आप इतना ज़रूर ध्यान रखें कि पच्चीस, पच्चीस से सत्ताईस के बीच में ईज़िली मेंटेन करें। दोस्तों ये मछलियाँ काफ़ी कम बीमार पड़ती हैं, इसलिए टेम्परेचर का जो फ्लक्चुएशन होता है इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। एक आध दो डिग्री ऊपर नीचे हो भी जाता है तो इनको कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप थर्टी प्लस कर दें, इधर ट्वेंटी से कम हो जाए या कि एटीन ऐसा कुछ हो जाए, तब ये मछलियाँ मरने लगती हैं और इनका बॉडी का कलर काफ़ी फेड होने लगता है। अब बात करते हैं aquarium का पीएच कितना होना चाहिए, तो आप easily seven to seven point five percent इतना आप मेंटेन कर सकते हैं। हाँ, जब अमोनिया का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने लगता है तो आप उस केस में ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट आप पानी चेंज कर दें और नया पानी ऐड कर दें। और आप इतना ज़रूर रख ध्यान रखें कि आपका फिल्ट्रेशन काफ़ी अच्छा होना चाहिए। आप हैंग ऑन फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, आप सम फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, आप कैनिस्टर का यूज़ कर सकते हैं, आप पावर फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा मछलियों की रख रहे हैं उस केस में आप पावर फिल्टर के सहारे ना रहें, आप कैनिस्टर फिल्टर या सम फिल्टर का यूज़ करें। उससे क्या होता है कि आपके aquarium का पीएच वैल्यू मेंटेन रहती है और आपका aquarium क्लीन एंड क्लियर रहता है। अब बात करते हैं इन फिशेस के फूड के बारे में, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप टेट्राबिट और ऑप्टिमम फूड दें। दोस्तों मैं हिकारी वगैरह की बात क्यों नहीं करता आपसे, क्यों-, क्योंकि वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं और कोई इतना मतलब निकलता नहीं है, क्योंकि ये फिशेस ऐसी होती हैं कि ये टेट्राबिट और ऑप्टिमम में ईज़िली मेंटेन हो जाती हैं और काफ़ी हेल्दी भी रहती हैं। तो अगर आपको वही चीज़ पचास में मिल रही है तो आप पाँच सौ रुपये क्यों खर्चा करेंगे। इसलिए मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप टेट्रा और ऑप्टिमम तक जाएँ, इनके लिए काफ़ी सफिशियंट माना जाता है ये फूड। दोस्तों हम बात करते हैं इन मछलियों में कौन-कौन सी बीमारी होती है और उसका इलाज कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो कॉमन बीमारी होती है फंगल इन्फेक्शन होता है। तो उसके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको बताया हुआ है, आप चाहें तो आई बटन में क्लिक करके देख भी सकते हैं कि फंगल इन्फेक्शन होने पर हम क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी वीडियो में आपको ये भी बता देता हूँ कि आप एंटी फंगल का यूज़ कर सकते हैं और जो रॉक सॉल्ट होता है, खड़ा नमक होता है, उसका यूज़ करके आप ईज़िली जो फंगल इन्फेक्शन है उसको दूर कर सकते हैं। दूसरी बात करते हैं इनके लोअर वैली में इनका सूजन आ जाता है और इनका जो वेस्टेज वगैरह होता है वाइट कलर का आने लगता है और ये मछलियाँ काफ़ी जो शांत रहने लगती हैं, काफ़ी कम एक्टिव हो जाती हैं। उस केस में दोस्तों आप बीच बीच में आप ध्यान रखें, इन मछलियों का आप डिवॉर्मिंग ज़रूर कराएं। आप मार्केट से टैबलेट ला के फोड़ सकते हैं इनके aquarium में, जिससे इनका डिवॉर्मिंग हो जाता है। तो आप बीच बीच में ये ज़रूर करें। तो हम बात करते हैं प्राइस के बारे में। तो आपको सेंट्रल इंडिया में यानी कि एमपी, यूपी, बिहार, छत्तीसगढ़ ऐसे स्टेट में इसके थोड़े रेट आपको महंगे मिलेंगे, क्योंकि इनके जो एरिया हैं तो ओशियन से कहीं सटे हुए नहीं हैं, इसलिए यहाँ से इंपोर्ट करके यहाँ मंगाया जाता है, इसलिए यहाँ थोड़ा एक्सपेंसिव रहते हैं। आपको 100 से 200 में ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। हाँ, अगर आप कोलकाता से हैं, चेन्नई से हैं, आंध्र प्रदेश से हैं, ऐसे एरिया से हैं जो ओशियन को टच करता है, तो हाँ आपको ईज़िली 50 से 60 रुपये के बीच में ये आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों इसी के साथ चलता हूँ, धन्यवाद।